सो, ये वीडियो स्पेशली मैं एक्सपायरी वाले दिन बना रहा हूं। आज थर्सडे है एंड आज मैं आपको कुछ क्रूशियल इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं, ऐसी इंफॉर्मेशन जिससे आप अपने लॉसेस को मिनिमाइज कर पाएंगे। I am sure कि जिन लोगों ने ऑप्शंस को बाय किया हुआ है, इनफैक्ट अगर आप ट्रेंड के अगेंस्ट में trade करते हो तो आप अपना नुकसान कर रहे हो। आज मैं आपको कुछ ऐसा बताने वाला हूं कि जिससे आप अपने लॉसेस को कम कर पाएंगे, आपके लॉस बहुत कम होंगे और जब प्रॉफिट होगा तो बहुत ज्यादा होगा। उसके लिए पहले तो यहां पर ध्यान से देखिए हमने क्या किया हुआ है। मैंने यहां पर एक तो सुपर ट्रेंड आपके लिए लिया हुआ है। सुपर ट्रेंड की सेटिंग्स you already know कि जो मैं यूज करता हूं, मैं आपको दिखा देता हूं। सो सुपर ट्रेंड की सेटिंग जो मैं रखता हूं it is twenty and two. तो ट्वेंटी एंड टू की सेटिंग है, आप इसे चेंज कर सकते हो। तो आप यहां पर देख सकते हो कि कंटिन्यूअसली एक हमारा डाउन ट्रेंड चल रहा है। अब लोग क्या देखते हैं, चलो मार्केट खुली है, ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद लोगों की बहुत सारी थ्योरीज हैं, वो trade लेते हैं। पर यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊंगा। यहां पर दूसरा एक इंडिकेटर मैंने और लिया हुआ है, that is pivot points. So pivot points, ये आप देख सकते हो पिवट मैंने लिया हुआ है, मैं आपको लगाकर और हटाकर दोनों दिखा देता हूं। ये मैंने अभी हटा दिया और यहां पर हमने पिवट लगा दिया। तो पिवट हमारे लिए क्या करता है, हमें मार्केट के क्रूशियल सपोर्ट और रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर देता है। तो हमने क्या देखा कि मार्केट ने अपने S1 से S2 तक गई, S2 को जैसे उसने तोड़ा S3 तक मार्केट गई, S3 को तोड़ा S4 तक गई, एंड अगर S4 को तोड़ती है तो हमारी अजम्पशन होती है कि S5 तक मार्केट जाएगी। सो, आपके पास यहाँ पे पांच सपोर्ट आ गए। अब लोग क्या सोचते हैं, लोग सोचते हैं यार अगर उसने S1 तोड़ा है ना तो यहां से बाउंस बैक कर जाएगी। अच्छा S2 तोड़ दिया, S3 से नीचे तो पक्का नहीं जा पाएगी। तो लोग हमेशा एक रिवर्सल का वेट करते हैं कि रिवर्सल आएगा, रिवर्सल आएगा। बट आप लोगों को पता है पैसा बनता है तो ट्रेंड के साथ बनता है, पैसा जाता है तो ट्रेंड के अगेंस्ट में जाता है। अब ये तो बेसिक नॉलेज है तो सबको पता है, पर कुछ ऐसा है जो आज आपके लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसके लिए वीडियो बनाई जा रही है। मैं नहीं चाहता लोग खून के आंसू रोए, मतलब उनका बहुत बड़ा नुकसान हो जाए। और होता है, क्यों होता है? क्योंकि आप रिवर्सल तो एक्सपेक्ट कर रहे हो बट आप एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज को छोड़ रहे हो। हमने आपको ऑप्शन चेन के ऊपर ट्रेनिंग दी, अब मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं। ऑप्शन चेन के ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, that is pcr. सो यहाँ पे मैं एक सॉफ्टवेयर यूज करता हूँ autotrender, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। This is highly important to understand because अगर आप pcr को नहीं समझते और ऑप्शंस में आप trade कर रहे हो, अपना बहुत बड़ा नुकसान करने वाले हो। यहां पर देखिए, सो, यहां पर निफ्टी का मेरे पास पुट कॉल रेशियो हम खुद भी बना सकते हैं। मैंने देखा है कि इंटरनेट पे ना लोग pcr की बहुत सारी एजम्पशंस देते हैं, अलग-अलग तरीके से बताते हैं pcr के बारे में, पर मैं आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूँ। इंपॉर्टेंट ये है कि यहां पर जो हम पुट कॉल रेशियो निकाल रहे हैं, पहली बात तो हम ओपन इंटरेस्ट से नहीं निकाल रहे। आप सिंपली एनएसई ऑप्शन चेन लिखेंगे, आप एनएसई की ऑप्शन चेन पर आ जाएंगे। लोग क्या कहते हैं कि ऑप्शन चेन को देखो और यहां पर आपको ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, ओपन इंटरेस्ट का टोटल आपको यहां पर दिख रहा है, बट इस ओपन इंटरेस्ट से आप pcr निकालेंगे तो आप मात खाएंगे। अब ज्यादातर लोग तो सिर्फ ओपन इंटरेस्ट का टोटल देखते हैं, बट आपको फोकस कहां पर लेके जाना होता है, वो लेकर जाना होता है चेंज इन ओपन इंटरेस्ट पे, जिसका टोटल यहां पर नहीं मिलता अनफॉर्चुनेटली, आपको करना पड़ेगा। और यहां पे बहुत सारी इररिलेवेंट स्ट्राइक प्राइसेस हैं, क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या होता है, एट the money के आसपास की जो स्ट्राइक प्राइसेस हैं ये हमारे लिए रिलेवेंट होती हैं। तो ये सॉफ्टवेयर आपके लिए ऑटोमेटिकली जो रिलेवेंट स्ट्राइक प्राइसेस हैं वो कैलकुलेट कर देता है। जैसे कि जहां पे मार्केट सुबह थी उससे चार स्ट्राइक प्राइस ऊपर और चार स्ट्राइक प्राइस नीचे का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट हमारे लिए रिलेवेंट होता है। अब यहां पर आप देखें जब मार्केट खुली थी तो pcr पुट कॉल रेशियो कितना था। सो, यहां पर साढ़े नौ बजे से डेटा अपडेट होता है। अब आप यहां पर देखिए साढ़े नौ बजे जो pcr था 1.11 का था। मतलब यहां पर 1.11 क्या होता है कि अगर वन से ऊपर होता है तो हमारा व्यू होता है कि मार्केट यहां से ऊपर जा सकती है, पर हमें डेफिनेटली चेक करना होता है हर पांच मिनट में अपडेट हो रहा है। सो 9:35 पर क्या हुआ, ये pcr बढ़ा या कम हुआ? हमें एकदम से वार्निंग मिल गई यार pcr ना 0.83 का हो गया, इसका मतलब है कि यहां से सेंटिमेंट मार्केट क्या है कि मार्केट हो सकता है बढ़े ना उल्टा गिरे। अब आपको हर पांच मिनट में ट्रैक करना होता है pcr कहां जा रहा है। अब मान लीजिए आपने गलत trade ले लिया, आपने trade ले लिया, आपने मान लीजिए कॉल ऑप्शंस में नेक्स्ट ऑप्शंस में trade कर दिया कि मार्केट यहां से ऊपर जाएगी, आपको ऐसा लग रहा है, आपने लगने पे trade किया ना, आपने प्राइस एक्शन देखा ना, आपने अभी हमने सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको समझाया उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया, पर फिर भी आपको एक वार्निंग दे दी pcr ने कि भैया pcr नीचे जा रहा है, 0.83 के बाद 0.55 हो गया, आपको तुरंत अपनी पोजीशन से बाहर निकलना होता है। और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो क्या होगा, अब हम वो देखते हैं। तो फॉर श्योर आज बहुत सारे लोगों ने नुकसान किया होगा। आज जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूं एक्सपायरी है, थर्सडे है, मार्केट लगातार नीचे जा रही है, उसका सबसे बड़ा इंडिकेशन pcr ने सुबह सुबह 9:35 पे दे दिया कि 0.83 का हो गया, फिर 0.55 का हो गया, फिर 0.36 का हो गया, फिर 0.34 का हो गया। लगातार pcr गिर रहा है और इंप्रूव नहीं हो रहा। इंप्रूव नहीं हो रहा मतलब बढ़ नहीं रहा, गिरता जा रहा है। इसका मतलब क्या है कि आज मार्केट गिरने वाली है। अगर आपने ये समझ लिया कि आज मार्केट गिरने वाली है तो कम से कम आप गलत trade नहीं लोगे। आपको हो सकता है आप गिरने पे आप मंदी नहीं खेलना चाहते हो, बट आप गलत trade नहीं लोगे तो कैपिटल बचा लोगे। अब देखो मार्केट में हुआ क्या, pcr लगातार गिरता जा रहा है और इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, इस वक्त जो pcr है it is close to zero, zero point zero zero, zero point zero two, zero point zero four, zero point zero six, मतलब एक्सट्रीमली नेगेटिव। ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम है और अगर मार्केट ऊपर जाती भी है तो वीवैप से दोबारा से सेलिंग आ सकती है, मैं आपको दिखाता हूं। तो अभी मैंने काफी देर से चार्ट नहीं देखा, मैं आपके सामने देख रहा हूं और मैं आपको ये बता सकता हूं मार्केट गिर रही होगी। ये देखिए, वाओ। सो अभी आपके सामने मार्केट चल रही है, लाइव मार्केट चल रही है। यहां से आप देख रहे हो कि लगातार मार्केट गिर रही है। हमारी एजम्पशन तो आपको पता ही थी कि अगर S4 तोड़ा तो नेक्स्ट टारगेट S5 है। S5 के पास जाके इसे सपोर्ट मिल सकता है, थोड़े बहुत यहाँ पे मार्केट ठहर सकती है। और यहां से pcr क्या बोल रहा है, चांसेस नहीं है ऊपर जाने के।
सो चांसेस नहीं है कि ये दोबारा से कोई बहुत बड़ा बाउंस बैक आ जाए, क्योंकि pcr इज एक्सट्रीमली नेगेटिव। यहां पर अगर आपको pcr एक्सट्रीमली नेगेटिव दिख रहा है तो इसका मतलब है कि अब आपको संभलना चाहिए। ओके, सो यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है, मान लीजिए यहां से बाउंस बैक आ भी जाता है तो आप क्या करोगे? आपको लगेगा नहीं सब कुछ इंप्रूव हो गया, खरीद लें। pcr नेगेटिव है, अगर प्राइस ऊपर की तरफ जाता है, ऐसे कुछ ग्रीन कैंडल्स बनती हैं, तो ये सिर्फ आपको ट्रैप करने के लिए बन रही हैं। ये थोड़ा सा और ऊपर तक भी जा सकता था, क्योंकि वीवैप तक एक बार टच करने की मार्केट कोशिश करता है। कई बार वो ट्राई करेगा कि मैं वीवैप के आसपास चला जाऊं, बट अगर मार्केट वीवैप के आसपास नहीं आती और अगर आ भी जाती है तो इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट ऊपर जाएगी, उल्टा वहां से आपको नीचे जाती हुई मार्केट दिखेगी, क्योंकि pcr इंप्रूव नहीं हुआ है। This is highly important to understand the pcr. अभी ये 0.06, 0.04, it is extremely negative situation. Similarly मैं आपको ये भी दिखाना चाहूंगा, जब मार्केट ऊपर जाती है आपको दिखता है मार्केट ऊपर जा रही है, जैसे कि इस सिचुएशन में था, तो मैं आपको बताना चाहूंगा pcr was extremely positive. Extremely positive मतलब 200-300 का भी pcr आ जाता है, और वो pcr हमारे लिए सारे स्ट्राइक प्राइसेस के लिए तो इरेलेवेंट है। हमें सिर्फ 4 स्ट्राइक प्राइस ऊपर और 4 स्ट्राइक प्राइस नीचे देखना होता है, और उसमें चेंज क्या आ रहा है, तुरंत बदलाव क्या आ रहा है, आपको समझना है सेलर्स कहां पे एंटर कर रहे हैं, कहां से निकल रहे हैं। अगर pcr नेगेटिव है, इसका मतलब क्या है, अगर आपको दिखता है pcr नेगेटिव है, देखिए दोबारा से क्या आ गया, 0.00 आ गया, कोई चांस नहीं है मार्केट आज बढ़े। एवरीबडी यहां पर है क्या, देखो pcr का मतलब होता है पुट कॉल रेशियो। लोग कहते हैं चेंज इन, यहां पे लोग क्या बोलते हैं, open interest put side divide by open interest on call side, ये गलत है। आप यहां पर जो pcr देख रहे हो ये है चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, जो बदलाव आया ओपन इंटरेस्ट में पुट साइड में divide by change in open interest in call side, इससे आपका pcr निकल रहा है। सो चेंज क्या हुआ आप समझो, यहां पर जो पुट राइटर्स थे वो भाग गए, भाग गए मतलब पुट या तो कोई बेचेगा फिर कोई खरीदेगा। होता क्या मार्केट में, पहले कंसेप्ट समझते हैं। Concept is this, so what you see in the market is, मैं आपको दिखाता हूं। ओके, सो हमने बोला pcr यहां पर कैसे निकल रहा है कि चेंज इन ओपन इंटरेस्ट जो आपका पुट साइड पर हो रहा है divide by change in open interest call side का। अब देखो हो क्या रहा है, अगर पुट किसी ने बेची है, हम पुट खरीदते कब है, हम बाय कब करते हैं, जब हमें लगता है कि मार्केट गिरेगी।
और हम पुट को सेल कब करते हैं? जब हमें लगता है मार्केट बढ़ेगी। तो जो सेलर होता है उसकी कैपिटल ज्यादा लगती है, तो वो क्या देखता है सबसे पहले कि क्या मार्केट बढ़ने के चांसेस हैं, क्योंकि वो सेल तभी करेगा जब मार्केट बढ़ने के चांसेस होंगे। अगर वो सेल नहीं करेगा, वो निकलना चाहता है, वो कहता है सेल नहीं करूंगा मैं क्योंकि उसे लग रहा है मार्केट गिरेगी। तो ऊपर की साइड पे मान लो यहां पर सिर्फ दो आदमी खड़े हैं जो कह रहे हैं कि हो सकता है मार्केट यहां से बढ़ जाए, इसलिए मैं पुट ऑप्शन को सेल कर देता हूं। और यहां पर 200 आदमी कह रहे हैं कि मार्केट जो है वो गिरेगी, जब गिरेगी तो बायर का फायदा होगा, सेलर का नुकसान होगा, और सेलर अपना नुकसान नहीं चाहता। सो वो क्या कह रहा है, यार मार्केट जब गिरेगी तो जिसने कॉल खरीदा है उसे नुकसान होगा, जिसने कॉल बाय किया है इस आदमी को नुकसान होगा। सो मैं क्या करता हूं, कॉल को सेल कर देता हूं। तो कॉल को सेल करने वाले 200 लोग हैं और पुट को सेल करने वाले दो लोग हैं। अगर आप इसे डिवाइड करोगे, अगर इसका उल्टा होता तो आपके पास आंसर क्या आता, 100 का pcr आता। बट अभी क्या आएगा, अभी आपके पास 0.01 का pcr आएगा। इसका मतलब क्या है कि पुट साइड से सेलर भाग गया है और सारे के सारे कहां पे चले गए हैं, कॉल साइड पे चले गए हैं। और अगर कॉल साइड पे जाएंगे तो कॉल साइड पे अगर मार्केट बढ़ जाती है तो सेलर का नुकसान होगा, क्योंकि सेलर का नुकसान होगा तो इस सिचुएशन में अगर सेलर का नुकसान होगा तो इस सिचुएशन में सेलर क्या करेगा कि सेलर पुट को नहीं बेचेगा, वो सिर्फ कॉल को बेचेगा। एंड pcr आपको एग्जैक्टली यही दिखाता है, मैं आपको दिखाता हूं pcr क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है कि लोग पुट ऑप्शन से निकल चुके हैं, उन्होंने पुट ऑप्शन में जो सेल, सेलिंग थी वो नहीं करी हुई, अभी चेंज हो गया वहां पे open interest. So open interest क्या है, 0.00, और ये हर 5 मिनट में चेंज हो रहा है, आप हर 15 मिनट का भी देख सकते हो। सो सिमिलरली ये निफ्टी का है, मैं आपको बैंक निफ्टी का भी दिखाता हूं। तो अगर बैंक निफ्टी भी गिर रहा है, मैं अभी चार्ट नहीं देख रहा आपके सामने, मैं क्या देख रहा हूं कि pcr is extremely negative 0.24। सो हम आपके सामने अभी यहां पर चार्ट खोल देते हैं बैंक निफ्टी का, और बैंक निफ्टी का चार्ट खोल के बिना कुछ देखे, चार्ट देखे मैं आपको बता सकता हूं कि यहां पर बैंक निफ्टी गिर रही होगी, रीजन उसका pcr ही मुझे बता रहा है। सो pcr आपके लिए एक अर्ली इंडिकेटर है, ये आपको इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में क्या हो सकता है। मार्केट में आपको ये देख के चलना है कि मार्केट के अंदर अगर pcr आपके फेवर में है, आपके trade के फेवर में है, तो, तो बहुत बढ़िया, आप बने रह सकते हो, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। यार मैंने, अगर आपने मान लीजिए बिकवाली करी हुई है, आपने बेचा हुआ है और pcr भी नेगेटिव है, तो, तो आपको, आपको कॉन्फिडेंस आएगा, हाँ यार मेरी trade ठीक है। बट अगर आपने खरीदारी करी हुई है और pcr नेगेटिव है तो आपको सतर्क होना है और हो सकता है आपको थोड़ा बहुत लॉस हो रहा हो, pcr दिखा रहा है कि यार नेगेटिव है, आपको शुरू में दिखा दिया। मान लो जब मार्केट खुली थी तो pcr पॉजिटिव का था, बट उसके बाद जैसे ही नेगेटिव होना शुरू हुआ और वो रिकवर नहीं हुआ, हो सकता है आपका कुछ नुकसान हो रहा हो, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार का आपने बुक कर लिया, बट अगर आप बुक नहीं करते तो हो सकता है आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता था। पर अगर आप उसके बाद एक सही trade ले लेते हो pcr को समझते हुए, you can make money. So this was a video on PCR so that you can understand कि आपको trade क्या देख कर लेना है और आपका नुकसान ना हो। This was my motive. So इसी तरीके से पावरफुल वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। अगर आप इस सॉफ्टवेयर को यूज करना चाहते हैं, autotrender बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में आप जाके डेफिनेटली यूज कर सकते हैं। It is a paid software but it is worth it. Finally इस वीडियो को आप share कीजिए जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचे। फाइनली अगर आपके कुछ सवाल आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आने वाली वीडियोज में हम उनका आंसर देने की आपको कोशिश करेंगे। एंड इस वीडियो को आप share कीजिए। अगर आपके पास अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में आपको लीडिंग ब्रोकर्स का लिंक मिल जाएगा, आप डिस्काउंट ब्रोकर्स के साथ अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं and you can start investing, you can trade in stock market. Finally, I will see you in the next video. Till that time, you go self-made and Jai Hind.